लोग स्टेर्स को क्विट करके इधर से आ रहे हैं वहाई गुट गया था भाई यह साड़े चार सु साल पूरा ना मन ली रहे है मत करो यार मजा कर रहे हैं पॉन ले जाएगा हो मेरा एगाइज गॉड मारिंग वेलकम बेक टू माई यूट्यूब चैनल अगर आप लोगों ने मेरा लास्ट व्लोग नहीं देखा तो जल्दी सी जाईए मेरा लास्ट व्लोग देख लीजए और जस्ट इस पहाड को देखने के लिए इस पहाडी को देखने के लिए नजारा देखने के लिए हम लोग यहां पर आए हैं तो जल्दी से हमरा जो हमारी जो उपर की जनिय वो स्टार्ट करते हैं और यह है में गेट जहां से हम लोग अंदर जाएंगे हमारी बाइक लेके और बाइक उपर चड़ाने का और भी ज्यादा मचा आएगा तो लेट्स गो आप लोगों को बोर्ड में थोड़ा सा दिखा देता हूं में जो बोर्ड है वो यह है स्री डूंगर बालाजी मार्क गोपालपूरा के अंदर यही मंदिर आता है पूरागपूरा और प्रेमा देवी पूरा उनका यहां पर कुछ बनाए हुआ है चेरिटेबल ट्रस्ट के थूए पूरा-पूरा डिवलाप किया गया है और ऊपर जलते हैं आगे की जानकर यह आप लोगों ऊपर मिलेगी हमा वाला जी भगवान की चे जेहू सामने से गाड़ी आगई वाव वाव बाइक चलाने में अलगी मजारा देख लीजे काई पूरी की पूरी खड़ी चड़ाई है यह बाइक को जोड आ रहा है उपर चड़ने में लोग स्टेर्स को क्विट करके इदर से आरे हैं वाई को बहुत जोड़ा रहा है उपर चड़ने में तो यहां से देखो व्यू देखो यहां से नीचे रह गया पूरा को पूरा गाम अब व्यू देखो गई अभी और उपर और जदा एक्स्ट्रीम व्यू आएगा तो चलते माई उपर कितनी खड़ी चलाई ज़ाई वाई अब चलाई पीशे वजन दा चलो candy को पाले केर में चलाई बड़ेकी को दूसरा इंचरा गाल्रहां यह यह लड़ा नहीं तल्रण भाई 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 को फुल जोर आ रहा रहा है वन मोल टरन अब तो पऊंच गए इतनी सी ये चढ़ाई है इस चड़ाई में जो मुझा है वो कहीं पर नहीं है जोड़ा रहाए बाइक को खूब जोड़ा रहा रहा है चड़ने में बास इसी जगे वे अमने लास्त ताइम फोटोज ली थी चालो चालो अब पहुंचे हैं भाई पार्किंग सेक्शन में सामने देखो ऐसे लग रहे है नीचे घुदादू भाई भाई फाइनली ये ट्रिप एंजॉय करने के लिए ये जड़ने इंजॉय करने के लिए हम लोग यहां पर आये और व्यू आप लोग देख सकते गाइस लुदा करें जो खुदाई हो रही है बज़ली निकाली जा रही है मतलब बहुत ही जदा एइक डिफ्रेंट वाईब सेह यहां पर आके आप लोग पूरा पूरा व्यूरा देख सकते हैं यहां से कितना ज़ customer कितना ज़्यादा यूनीक कितना ज़्याधा एक्स्ट्रीम हम बोल सकते हैं इसको और सामने जो मंदिर है वही है बालाजी भवान का मंदिर जहां पर हम लोग अभी जाएंगे दर्शन करने के लिए देखे व्यूँ पूरी की पूरी सेटप चेंज कर लिए हेलमेट उतार दिया चंपू राजा बना वहां फिलान में और व्यू देखे कैसा फिल आपको पूर्स ताइम है यहां आया हूं और हरीशाजी आपे फर्स ताइम आये हैं और व्यू कि अगर मात करू तो मेरे बैक साइड में आप मतलब अगर उत्राखंड की पाड़ियों की भी अगर हम बात करें तो वह भी ऐसी नहीं है फिकोज यह एकदम खड़ी चड़ाई की उपर है मैं जहां जहां गया हूं वहां पर कुछ असा नहीं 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 है वहां पर उपर तक जाते हैं लेकिन यह जो वाइब्स है यह अब लोग यहां अगर देखें तो इसके अलावा यहां पर कुछ नहीं है सिर्फ वही जो राजस्तान का महूल होता है वैसा यह आप लोग देखें पीछे की साइड में तो सिर्फ एक तो यह पाड़ी है जहां पर हम लोग खड़े हैं और एक वह और दो तिन पीछे की मुझाना डीनले तो फिलाल हम भी उपर चलकि दर्शन करके आते हैं आप लोगों को दिखाते हैं पूरा का पूरा आगे का सैट अप क्या है आगे का व्यू कै क्या कुछ आगे आप लोगों देखननी को मिलेगा लेट्स गो तो भाई लोगों हम लोग को इतना ज्यादा उपर बाइक से आने के बाद भी कुछ दूर तक उपर पैदल जाना पड़ेगा और यह खड़ी चड़ए बिल्कुल खड़ी चड़ए आप देख सकते हैं यहां पर कोई स्टेस नहीं है जस्ट पत्थर को थोड़ा स स्su teenata सिमिलर करके पूरा फ्रैट करके कदस्ता बनाए गया हुसaking है और यहां पे हम दोनों चमभीर आजा अब आबारा मूझ दोएंगे फिर और बने गहां एजाए को यहां पेमेमें दल मिल गये है यहां पर हाथ Tell上 के फिर यां यहां पर आप मुझ अर्याट को पीर दिखाई दे रहा होगा मेरा चाहरा इतने देर तो पूरा लाल टमाटर बना हुआ था और हरी सचुने भी मुद हो लिया है फिलाल मंदिर यह है बहुत ज़्यादा क्लोज है हमारे तो जस्ट थोड़ा साफ सफ़ाई करेंगे फिर डारेक्ली मंदिर पर चलेंगे दर्श अब फ्लाइट है अब ज़्यादा जोड़ नहीं आएगा सीडियो से आते तो और ज़्यादा जोड़ आता हम लोग को लास्ट आए हमने पर स्नेक लिये थे वो भी हमारे गले में डाले ते लेकिन अब भी इस ताइम पर कोई नहीं दिख रहा हमें यह आप देखें पूरा लोग यहां मंदिर के दर्शन करने के लिए जा रहे हैं उपर और हरी शाच वागे आगे जा रहे हैं मैं पिछे पिछे जा रहा हूं एक जेकार लगाते हैं बोलो बाला जी बगवान की ज़ए हो थोड़ा रास्ता थोड़ा चोटा है हम धोजन भी फिट नहीं आरे इसमें यहां से एक्स्ट्रीम वी आता था लेकिन यह भी लोग कर दिया वाजीवा याद आ रहा है मैं परिशाद लेना है यहां से मिल जाएगा है हो गया काम इसका है फिलाल मैं मेरा हैलमेट जो है शॉप कीपर को दे देता हूँ भीया यह हैलमेट आपके पास रख लो कि अन्दर रख देते हैं तो भाई प्रिशाद बज़रा ले लिए हैं अब भी जा रहें उपर के और मंदर के दर्चन करने के लिए दोस्तों फिलाल हम लोग चल रहे हैं मंदिर के अंदर की सेड में दर्शन करने के लिए पंडी जी से जानते हैं कि यह मंदिर कितना पुराना है क्या इस मंदिर का रहश्य है और कब से यह मंदिर यहां पे है कितने कितने दूर से यहां पे लोग आते हैं कि वहांपर पर बताओं गया-जे ब्रीघ्ल साड़ी 400 साल पुराना मंदिर है ठीक है इस मंदिर के राजा यहां पर किला बनाना चाते थे ओके तो यह जो मूर्थी आप देख रहे हैं यही मूर्थी की बात करें सरा तो गाइस सामने जो आप मूर्थी देख रहे हैं यह मूर्थी उनको मिली पूरार एच से अभी मंदिर बना दिया सोटा और यह बीच वाली मूर्थी अपनी तरफ से इस्ताफना करवा दी अच्छा बीच वाली उन्होंने अपनी तरफ से लगाई गई है और जो राइट साइड में है वो उनको यहां पर मिली थी यह मंदिर कितना पुराना है हैं 1601 जूरास सालबना न यहां फूरे चैर सूसाल पुराना है तो पुझौरी जी यहां पर कितने कितने दूर से लोग आते लोगों को पता है ने पुरा के निर्मान यहां पर किस ने करवाएं इसराल आपड़ाए टापडिया परिवार ने करवाए mode वो पहले था या यह सड़क का राजा अच्छा सड़क का बाद में बनाए गया तो सीडियों का राजा थे अलग भक्तों ने आप लग बाद बाद नोगे थे लाड़नों के थे लाड़नों के उसने शीडिया वन भई तो फ्रेंड्स मंदिर के दर्शन में आप लोगों करवा देता हूं यहा पर पूरे के भारत भर से लोग आते हैं और बालाजी बहुगान के इस्पेशली दर्शन क सिर्फ और 40 किलोमेटर के दूरी पर यह पूरा का पूरा डुंगर बढ़ता है और डुंगर के उपर डुंगर बालाजी का मंदिर है यह पूरा का पूरा आप जो देख रहे हैं पूरा का पूरा चांदी से बनाया गया है और अलग-अलग भक्तों ने यहां पर अपनी झाल झाल आप लोगों को पूरी की पूरी इंफोर्मेशन मैंने इस डूंगर बालाजी के मंदिर की दी और आप लोग यहाँ पे सुजानगर्ड लाड़नू चूरू इस डिस्टिक्स के इलाके में हो तो प्लीज यहाँ पे जरूर आना यह बहुत ही ज्यादा अच्छा मंदिर है यहा अगर मैं दिखाऊं तो कुछ ऐसा सीन भी आप लोगों को यहां से देखने को मिलेगा आप लोग देख सकते हैं नीचे जो रोड है कुछ वीकल्स वहां जा रहे हैं देखो एक उट गाड़ी जा रही है वहां से अमें कूं आप और यह पूरो का। ओर एरिया जो है आप यहां से देख पा थे इसके बाग में इसके बाद में यहा wizard मंदिर बना हुआ है शरी भॉलिनाथ भगवान जी का संकर भगवान की तो यह यहे यहां पे मंदिर है संकर भगवान का यहां पे पूजन चल करेंगे फिर अब लोग वापस घर के लिए आए थे आप लोगों को दर्शन करवाए कैसा लगा वीडियो में कमेंट में जरू बता ना वीडियो कैसा लगा और यहां के पूरी पूरी वाइब्स एक अलगी आती है देवस्टनल वाइब्स जैसे धार्मिक जगह पर जाते है यह साड़े 400 साल पुराना मंदिर है, आज पता लगा है, हैलमेट ले लेते हैं, यह भूल गए तो दिक्कत हो जाएगी, वापस आना पड़ेगा, तो भाई लोगों नीचे की और जा रहे हैं, अपने आप गाड़ी चल रही हमारी, और हैलमेट मेरे हाथ में है, बेग अरिश प्रेंड्स फिलालम इस मंदिर में थे और यहां पे अंकल जी में ने अंकल आख चुपना में, श्रीमकेश जी, और यहां पे बच्चा मिला सा चोटा सा मासुम, यह बच्चा मेरे पास में और मेरे से पूस्ता है का आप व्लॉगर है, मैंने बलोगर हूँ, क्या नम है ब क्या कौन सी कास में आप शिक्स सिक्स कास में पढ़ाई अच्छे से करना है ठीक है अंकल तो मच बहुत अच्छा लगा आपसे मिलके जैश्री बाला जी बाला जी रोगाई पोटो सेशन करने के बाद में कुदमे की बात नहीं कर नहीं है नीचे आजाओ चुमचाब यह पत्थर तोड़ यह रही से घर बनाएंगे उपर जागे तो भई हरी शचु आगे अभी मैं जा रहे हूं उपर देखवा बंदर मामा आगे वहाई बंदर मामा आगे भाई मत करो यह मजा कर रहे हैं पहुन ले जाएगा मेरा इस भाई देखो यह यह जो भईया नहीं है फिरी मेरा इम मोबाईल को इसारा कर रहे हैं उस बंदर को कि मोबाई ले जा बाई यह साथ हजार तुडी हो जाएगी सटी जाओ जाओ बाइबाय टाटा कटम अभी चलो यह यह वं जो अब मैं बंदर बंद रहाओ तो गाईज जो टीघ्वाण झाल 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 मतलब डायरेक्ट चट्तान के उपर एक हलकी हलकी रोड बना रखी है जिसके उपर हमारी बाइक की जान चली जाने वाली थी पैस बच गई वो जैसे दे से करके इधर से आये था दोनों को दोनों बंदर भाई अब यह देख सकते हो सिर्फ इतने ही यहां पर माउंटेंस है और यहां पर यहां पर यहां पर बगवान का मंतिर बना था क्यों बना था कैसे बना था वो आप लोगों को मैंने बता दिया है और यहां पर बहुत जदा मझा आया है एक्स्ट्रीम लेवल का इंचोई कि आप लगों को बहुत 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 जाने वाल है कुछ भी अच्छा लगा था थो प्लीज लाइक कर देना चैनल पर नहीं सब्सक्राइब कर लेना अभी हम लोग जा रहे हैं हमारे हेल्मेट आने वाली उठने नहीं वाली है तो फिलाल चलते हैं मेरी बाइक को ले के आता हूं इधर सो यहां आकर सिरियसली बहुर मज़ा है हम लोग को और व्यू जो था यहां का वह एक फिलाल तो हम लोग हमारे घर की ओर जा रहे हैं सो गाइस लास्ट टाइम यह सीन देख लो अभी हम लोग यहां से निकल रहे हैं अब बाइक चलाने में अलग मज़ा आएगा बाइक बंद कर दिये गाइस बाइक अपने अब चल रही है बाइक बंद कर दी गाइस 40 की स्पीड चड़ गई बाइक बंद में मज़ा आगया यार बंद बाइक 40 की स्पीड है कि